Hello student, welcome to my YouTube channel CHEMISTRY BUZZz. Myself Ashish Bhaskar, senior chemistry faculty of Charter Group of Institution. बच्चों आज <clears throat> हम लोग स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट नाइट्रोजन फैमिली के अंदर, दैट इज़ द एटोमिसिटी। ठीक है, तो जब एटोमिसिटी की बात करते हैं तो नाइट्रोजन फैमिली के अंदर जो हमारे एलिमेंट्स प्रेजेंट हैं उसमें से आपका फर्स्ट एलिमेंट है नाइट्रोजन। ये बेटा आपको मिलता है डायटोमिक फेज के अंदर। ठीक है, और डायटोमिक की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप देख सकते हो कि नाइट्रोजन फैमिली का जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं तो बच्चों इसका जनरल कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, ये होता है आपका N H two N P three, right. तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे देखो नाइट्रोजन का लिखा है और सेकेंड पीरियड का एलिमेंट है आपका नाइट्रोजन, तो आपका ये two S two two P three हो जाएगा। टू एस के पास दो इलेक्ट्रॉन्स आपके पेयर्ड हैं, टू पी के पास थ्री इलेक्ट्रॉन्स आपके हैं, ये आपके अनपेयर्ड हैं। बट टू पी के अंदर आपको दिख रहा है हाफ फील्ड, टू एस के अंदर दिख रहा है फुली फील्ड, है ना, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है। ठीक है, अभी इसके पास आपको पता है कि यहाँ पे टू एस है, यहाँ पे टू पी है, लेकिन इसके पास थ्री डी आपका प्रेजेंट, आपको पता है डी, डी का जो इंट्रोडक्शन होगा वो आपके, आ, फोर्थ पीरियड से स्टार्ट होता है, बट जब थर्ड पीरियड की तरफ मूव कर दें तो वहाँ पे थ्री डी आपका जीरो होता है। बट ये सेकेंड पीरियड है तो यहाँ पे थ्री डी की प्रेजेंस होना आपकी इम्पॉसिबल होगी, थ्री डी आपका होगा नहीं। तो अब यहाँ से आपका अगर आप चाहते हो कि ग्राउंड स्टेट कॉन्फ़िगरेशन जो आपको अभी दिख रहा है, अगर इसका आप एक्साइटेड स्टेट कॉन्फ़िगरेशन कराना चाहते हो, क्यों? क्योंकि ground state configuration for the nitrogen आपको सिर्फ तीन ही इलेक्ट्रॉन्स आपको दिख रहे हैं अनपेयर्ड। देखो टू पी के साथ एक, दो और एक आपका तीन, तो आपके जब तीन इलेक्ट्रॉन से यहाँ से अनपेयर्ड हैं तो टोटल आपके बॉन्ड कितने बन सकते हैं, आपके थ्री बॉन्ड यहाँ से फॉर्म हो सकते हैं। लेकिन मुझे क्या चाहिए, किसी भी मॉलिक्यूल्स में अगर आपकी बॉन्डिंग की बात करते हैं तो हम लोग क्या चाहते हैं कि मैक्सिमम आपके, आ, बॉन्डिंग आपकी सपोर्ट होनी चाहिए, मतलब बॉन्ड पेयर्स क्रिएट होने चाहिए, इलेक्ट्रॉन्स बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करने चाहिए, लोन पेयर्स कम से कम होने चाहिए। ठीक है, तो अगर यहाँ पे ये टू एस को अगर मैं एक्साइट कराना भी चाहूँ तो इसके पास फिर बाद में आपके वेकेंट ऑर्बिटल्स नहीं हैं, तो ये टू एस के इलेक्ट्रॉन्स फिर आपके यहाँ पे एक्साइटेशन में नहीं जा सकते हैं। जब नहीं जा सकते हैं तो सिंपल सी बात है कि यहाँ पे आपको जो टू एस के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो आपके बिहेव करेंगे एज ए लोन पेयर। ठीक है, ये लोन पेयर के तरीके से बिहेव करेंगे और तीन ही जो इलेक्ट्रॉन्स आपको टू पी में दिख रहे हैं अनपेयर्ड, ये आपकी बॉन्डिंग को डिफाइन करेंगे। भाई तीन आपके इलेक्ट्रॉन्स और आएंगे वो यहाँ पे पेयर्ड हो जाएंगे किसी भी एटम के साथ, तो यहाँ से तीन आपके बॉन्ड पेयर रहेंगे और एक आपका लोन पेयर रहेगा टू एस का। तो एक्सपेंशन ना होने की वजह से, ऑर्बिटल्स का एक्सपेंशन ना होने की वजह से, एक्साइटेशन ना होने की वजह से, है ना, यहाँ पे फॉर द नाइट्रोजन बिल्कुल भी यहाँ पे अगर आप सोच रहे हो कि फाइव आपके, आ, बॉन्ड क्रिएट हो सकते हैं, फाइव बॉन्ड पेयर जनरेट हो सकते हैं, तो वो आपका इम्पॉसिबल होगा। तो पहला आपको समझ में आया। अच्छा, तो अब आते हैं अपने पॉइंट पे। तो जैसा देखो मैंने बनाया बेटा नाइट्रोजन एंड नाइट्रोजन, ठीक है, तो इसके पास आपके वन टू थ्री, ठीक है, तीन इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे आपके अनपेयर्ड होंगे। सेम आपके दूसरा नाइट्रोजन आएगा, उसके पास भी तीन अनपेयर्ड होंगे। तो यहाँ पे बच्चों क्या होगा, ट्रांसफर नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स का शेयरिंग हो जाएगा, ठीक है। तो शेयरिंग होने की वजह से आपको पता है कि नाइट्रोजन के पास फाइव इलेक्ट्रॉन्स हैं, है ना, फाइव हैं इसके पास, तीन आपके अनपेयर्ड हैं, तो तीन ये कहीं से ले ले, अपने ही एटम से सपोज ले रहा है, तो यहाँ से देखो आपका वन टू थ्री, थ्री ऐसे और मिलेंगे तो कितना हो जाएगा, थ्री और थ्री आपके कितने, सिक्स, सिक्स और टू आपके एट, है ना। तो शेयरिंग होने की वजह से यहाँ पे दोनों के ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएंगे, तो एन टू आपका यहाँ पे एग्जिस्ट कर जाएगा, जहाँ पे आपको ट्रिपल बॉन्ड मिलेगा, ठीक है। तो ऐसा मैंने लिखा भी है, ability to form multiple bond, जो नाइट्रोजन है आपका वो मल्टीपल बॉन्ड फॉर्म करने की टेंडेंसी होल्ड कर रहा है, ठीक है। और वो क्यों कर रहा है वो मैंने आपको यहाँ पे बताया, because ये जो टू पी के पास P X P Y P Z जो ऑर्बिटल्स आपको दिख रहे हैं, इनके पास जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं वो बच्चों बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करेंगे अदर नाइट्रोजन एटम के साथ, तो इसलिए यहाँ पे आपकी मल्टीपल बॉन्डिंग फॉर्मिंग टेंडेंसी को होल्ड करेगा। दूसरा रीजन समझो, आपको पता है कि नाइट्रोजन बहुत स्मॉल साइज का एलिमेंट है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से काफ़ी हाई है, है ना, तो हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, स्मॉल साइज का है, तो उस केस में क्या करेगा ये तीन इलेक्ट्रॉन्स को, जब हम नाइट्रोजन के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं, यहाँ पे कोई इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट नहीं है दूसरा नाइट्रोजन, ठीक है, वो आपका सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को होल्ड करने वाला है। तो सिर्फ एन टू को मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ, इसके बाद नाइट्रोजन से बाकी नॉन मेटल्स एंड मेटल्स जब अटैच होंगे तो उसके बारे में भी मैं बात करूँगा, ठीक है। अभी सिर्फ एन टू के बारे में बात कर रहे हैं। तो यहाँ से आपका एक सिग्मा होगा और बाकी आपके दो पाई बॉन्ड हो जाएंगे, ठीक है। अच्छा, फिर इसके बाद हम लोग बात करते हैं अंडर ऑर्डिनरी कंडीशन, मतलब नॉर्मल कंडीशन के अंदर आपका जो नाइट्रोजन है वो बच्चों डायटोमिक गैसियस मॉलिक्यूल्स की फीस में आपको मिलेगा। अच्छा, ये जो आपका N triple bond N form हो गया है, ये बच्चों मोस्ट स्टेबल है। ऐसा क्यों? क्योंकि इसमें आपकी जो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी है, ये ट्रिपल बॉन्ड को जो ब्रेक करने की जो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी आप जो एनर्जी सप्लाई करोगे वो बच्चों होती है 225 किलो कैलोरी पर मोल। ये वैल्यू को ध्यान रखना आप, ठीक है। तो भाई इतनी ज़्यादा आपको एनर्जी देखने को मिल रही है तो ऑब्वियसली कि कहीं ना कहीं आपका जो एन टू है वो आपका मोस्ट स्टेबल है। और कोई भी मॉलिक्यूल्स ऑब्वियसली अपनी स्टेबिलिटी की तरफ ही मूव करता है कि भाई जितना आपका स्टेबिलिटी अधिक उस यहाँ पे इसकी स्टेबिलिटी इस तरीके से अधिक हो रही है, उसमें कोई डाउट नहीं है। तो जो नाइट्रोजन है वो एन टू के फेज में आपका मोस्ट स्टेबल हो जाता है, ठीक है।
अच्छा, अब इसके पीछे आपको मैंने ये भी डिस्कस किया कि यहाँ पे एक लोन पेयर थी, आपको अगर आप एन टू के बारे में अगर डिस्कशन करते हो तो इसमें आपको देखो दो, आप जब पूरा मॉलिक्यूल्स फॉर्म हो गया है तो यहाँ पे दो आपको लोन पेयर्स दिख रहे हैं, बाकी तीन आपको दिख रहे हैं यहाँ पे आपको, आ, बॉन्ड पेयर्स दिख रहे हैं, ठीक है। ये पूरा आपको एक्सप्लेनेशन समझ में यहाँ पे आना चाहिए, ठीक है। इसके बाद बाकी के एलिमेंट इस फैमिली में जैसे फॉस्फोरस हो गया, आर्सेनिक हो गया, एंटीमनी हो गया। आपको पता था कि टॉप टू बॉटम ट्रेवल करने पे मेटलिक प्रॉपर्टी क्या होती है, इंक्रीज होती है। तो कहीं ना कहीं मेटलिक प्रॉपर्टी इंक्रीज होगी डेफिनेटली, इसलिए मैंने यहाँ पे बिस्मथ नहीं लिखा है। तो नाइट्रोजन फॉस नाइन आपका फॉस्फोरस, आर्सेनिक और जो एंटीमनी के बारे में बात कर रहे हैं तो लिखा है मैंने exist as discrete tetra atomic tetrahedral molecules, ठीक है, टेट्रा एटॉमिक टेट्राहेड्रल मॉलिक्यूल्स, ठीक है। जिसमें एक्चुअली हम लोग एग्जांपल की अगर बात करते हैं, जैसे बच्चों पी फोर हो गया, ठीक है, जैसे A S S four, A S four हो गया, जैसे आपका एस बी फोर हो गया, है ना। तो ये टेट्रा आपके एटॉमिक मॉलिक्यूल्स इस तरीके से फॉर्म हो रहे हैं और कहीं ना कहीं यहाँ पे आपको सब जगह सिंगल बॉन्ड देखने को मिलेगा, है ना। पाई बॉन्ड आपको जनरली देखने को नहीं मिलेगा, है ना। वो क्यों नहीं मिलता है? क्योंकि इनके पास क्या होता है, आपके जो इनर कोर में जो आपके नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स, ध्यान देना, इनर कोर के अंदर जो मतलब इनर ऑर्बिटल्स के अंदर, इनर, इनर ऑर्बिट्स के अंदर जो आपके नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स हैं उसके बीच में रिपल्सन बहुत अधिक होता है। तो रिपल्सन मैक्सिमम होने की वजह से जो फॉस्फोरस है, आर्सेनिक है, एंटीमनी है, ये मल्टीपल बॉन्ड फॉर्म करने की टेंडेंसी होल्ड नहीं कर पाते हैं। लेकिन नाइट्रोजन में ऐसा नहीं होगा, वहाँ पे इनर का मतलब कुछ है ही नहीं है ना भाई, टू एस और आपको टू पी दिख रहा है ना, तो इसके और अंदर की बात करेंगे तो आपको वन एस देखने को मिलेगा, तो वन एस से तो इतना रिपल्सन फील होने की बात है ही नहीं, तो इसलिए वहाँ पे वो क्या कर लेते हैं, मल्टीपल बॉन्ड फॉर्म करने की टेंडेंसी नाइट्रोजन होल्ड करता है, क्योंकि वहाँ पे रिपल्सन जैसा बात कुछ है ही नहीं है। लेकिन in case of phosphorus, arsenic, antimony यहाँ पे आप मूव करोगे तो आपको यहाँ से दिखेगा third period, fourth period and आपको फिफ्थ पीरियड। तो कहीं ना कहीं आपको जो इनर कोर के अंदर जो भी इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे ना, इनर ऑर्बिटल्स के अंदर, ऑर्बिट्स के अंदर, ऑर्बिटल्स के अंदर जो भी इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे उनके बीच में रिपल्सन इतना अधिक हो जाएगा जिसकी वजह से वो मल्टीपल बॉन्ड फॉर्म करने की टेंडेंसी को फिनिश कर देते हैं और आपके सिंगल बॉन्ड जो फॉर्मेशन की टेंडेंसी है उसको ही डिफाइन कर पाते हैं, जहां पे आपको जनरली बॉन्ड एंगल आपको जो मिलता है that is 60 degree. जैसे लिखा है मैंने, आपका फॉस्फोरस ले लो, आर्सेनिक ले लो, एंटीमनी ले लो, तो मैंने लिखा है एक्स, एक्स एंड एक्स, तो ये जो बॉन्ड एंगल आपको थीटा मिलेगा this is around 60 degree, तो ये इस पे जाके आपका स्टेबल होगा। अच्छा, नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, ये रीजन आपको समझ में आया कि फॉस्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी क्यों सिंगल बॉन्ड फॉर्म कर रहे हैं, है ना, और नाइट्रोजन आपका क्यों ट्रिपल बॉन्ड में जा रहा है। अब देखते हैं कि फॉस्फोरस के साथ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो किस तरीके से होगा बाकी एलिमेंट के साथ भी, ठीक है। तो जैसा एग्जांपल मैंने ले लिया है फॉस्फोरस को लेके, थर्ड पीरियड का एलिमेंट है, तो मैं लिया है बेटा थ्री एस और थ्री पी, है ना। तो थ्री एस टू होगा, थ्री पी थ्री होगा, आप तो पता ही होगा। तो थ्री एस के अंदर बेटा टू, टू इलेक्ट्रॉन्स आपको मिलेंगे और थ्री पी के अंदर थ्री इलेक्ट्रॉन्स आपको अनपेयर्ड मिल जाएंगे हंड रूल से। अब क्या होगा, अब जब it is a ground state configuration, तो यहाँ से आपके थ्री एस का इलेक्ट्रॉन्स अगर यहाँ से मूव कर जाता है, मूव करने के पीछे एक ही कारण है, क्या कॉज है कि सामने वेकेंट ऑर्बिटल्स होने चाहिए। तो इसके पास देखो बच्चों थ्री एस थ्री पी, ये थर्ड ऑर्बिट आपको दिख रहा है। जब थ्री एस आया थ्री पी आया है तो थ्री डी आएगा, लेकिन ऊपर देखो two S two P two D थोड़ी नहीं होता है, है ना। वो आपका जो डी होगा वो थ्री से स्टार्ट होता है, तो three S three P three D आपका यहाँ पे जीरो होता है, ध्यान दो इन केस ऑफ फॉस्फोरस। तो भाई ये थ्री डी पूरा का पूरा खाली है, तो यहाँ से अगर आप एक इलेक्ट्रॉन्स को थ्री एस से मूव कराते हो, एक्साइट कराते हो थ्री डी की तरफ, तो बेटा थ्री डी के पास सिंगल इलेक्ट्रॉन्स पहुंच जाएगा, थ्री एस में अनपेयर्ड हो जाएगा, बाकी थ्री पी के पास तीन अनपेयर्ड थे। तो टोटल बॉन्ड आपको जो देखने को मिलेंगे भाई, यहाँ पे आप ऐसे समझ लो कि आपको टोटल बॉन्ड थ्री एस के पास वन इलेक्ट्रॉन, थ्री पी के पास था आपके थ्री इलेक्ट्रॉन्स, थ्री डी के पास वन इलेक्ट्रॉन्स। तो टोटल आपके जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड हैं वो कितने हैं, फाइव हैं। कितने हैं, one two three, one two three four and five. तो फाइव इलेक्ट्रॉन्स आपके अनपेयर्ड हैं, तो फिर आपका जो फॉस्फोरस है वो फाइव बॉन्ड फॉर्मेशन टेंडेंसी को भी होल्ड करता है। इससे हम लोग पी सी एल फाइव के बारे में स्टडी करते हैं, वो हम लोग डिस्कस करेंगे बाद में। तो यहाँ पे एक्साइटेशन होने के चांस बिल्कुल बिल्कुल रहते हैं, है ना, लेकिन नाइट्रोजन के साथ ऐसा केस आपको देखने को नहीं मिलेगा। क्लियर है। अब इसके और थोड़ा सा आप डेप्थ में समझने की कोशिश करेंगे on the basis of, uh, quantum numbers, है ना, उसके बेस पे थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे तो आपको और बेटर आइडिया आपको समझ में आ जाएगा। ओके, तो देखेंगे यहाँ पे हम लोग क्वांटम नंबर्स की हेल्प से कैसे समझते हैं। जैसे बच्चों हम लोग बात करते हैं नाइट्रोजन की, है ना, तो नाइट्रोजन आपका बच्चों किस पीरियड का एलिमेंट है आपको पता चले बेटा सेकंड पीरियड का, ठीक है। नाइट्रोजन आपका सेकंड पीरियड को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। अब ध्यान देना, मैंने जब सेकंड पीरियड आपको बोला हुआ था तो वहाँ पे आपको ये पता चल रहा है कि it will represent कि small n is equal to two, it is actually the value of principal quantum number. और ये, ये भी रिप्रेजेंट कर रहा है कि इसके पास कितने ऑर्बिट्स हैं, नाइट्रोजन के पास कितने ऑर्बिट्स प्रेजेंट होंगे बच्चों, तो आंसर होगा आपका टू, कि भाई नाइट्रोजन के पास आपके सिर्फ दो ही ऑर्बिट प्रेजेंट होंगे। क्लियर है। अब जिसमें फर्स्ट ऑर्बिट के पास अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो आपको सिर्फ एक ही ऑर्बिटल मिलेगा। भाई आपका अगर आप ऐसे बनाओ कि इसका ये रहा न्यूक्लियस, सपोज मैं बना रहा हूँ, ये आपका फर्स्ट, ये आपका सेकंड, ठीक है। ले लेते हैं कि suppose n is equal to one, ये n is equal to two, हम बात करें फॉर the nitrogen, ध्यान से समझना बच्चों, ठीक है। जब हम लोग बात करेंगे इसमें फर्स्ट ऑर्बिट को लेके, फर्स्ट ऑर्बिट, फर्स्ट ऑर्बिट को लेके बात करेंगे तो यहाँ पे आपको सिर्फ एक ही ऑर्बिटल दिखेगा, और कौन सा ऑर्बिटल दिखेगा बेटा फर्स्ट ऑर्बिट, ऑर्बिट के अंदर? वन एस। तो एक ही ऑर्बिटल आपको दिखने वाला है। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? यस। इसके बाद जब हम बात करेंगे इसमें, ये सेकेंड ऑर्बिट रहा ये, ठीक है, तो सेकेंड ऑर्बिट को जरा आप ध्यान से देखना, ठीक है। सेकेंड ऑर्बिट की जब बात करेंगे तो यहाँ पे आपका एन इज इक्वल टू कितना बच्चों हो रहा है, टू, ठीक है। तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू बच्चों यहाँ पे कितनी होगी for second orbit, that is the two. इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पे एजीमुथल की वैल्यू कितनी हो जाएगी, कोई आइडिया बताओ बच्चों। सेकेंड ऑर्बिट के अंदर जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू है वो तो आपकी दो हो गई, तो एजीमुथल क्वांटम नंबर की जो वैल्यू होगी वो ऑब्वियसली है बच्चों यहाँ पे आपका, आ, वो पहले तो जीरो में डिफाइन करेगा, है, जीरो को डिफाइन करने का मतलब कि आपका पहले तो एस ऑर्बिटल हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे बता पाऊँ तो आपका जो एजीमुथल क्वांटम नंबर होगा तो एक तो आपका जीरो डिफाइन होगा, एक आपका वन डिफाइन होगा। अरे समझ में आ रहा है ना। अब भाई ये आपका जीरो और वन से हम डिफाइन करते हैं ना एजीमुथल को, ठीक है, एन की वैल्यू टू है यहाँ पे प्रिंसिपल के लिए, तो आपके जीरो कमा वन। अब जीरो के लिए बेटा ये क्या डिफाइन करेगा, तो वो तो बेटा एक आपका ऑर्बिटल हो जाएगा टू एस जो सेकेंड ऑर्बिट में प्रेजेंट हो रहा है, और वन के लिए आपका डिफाइन क्या हो जाएगा, वन के लिए आपका डिफाइन होगा बच्चों आपका टू पी ऑर्बिटल। क्या आपको इतनी बात समझ में आ रही है, बताओ। हालाँकि मैंने आपको एटॉमिक स्ट्रक्चर के अंदर सब कुछ डिस्कस किया है, फिर आपको यहाँ पे समझ में आना चाहिए कि सेकेंड ऑर्बिट के अंदर एन इज इक्वल टू टू, जहाँ पे जीरो आएगा और वन आएगा एजीमुथल की वैल्यू, और जीरो के लिए आपका टू एस डिफाइन होगा और वन के लिए आपका टू पी डिफाइन। ये टू क्यों आ रहा है, because it is belong from second orbit, है ना, क्योंकि प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू आपकी टू है, और एजीमुथल जीरो के लिए आपका एक टू एस ऑर्बिटल और वन के लिए आपका टू पी ऑर्बिटल। तो ये दो ऑर्बिटल्स आपको यहाँ पे दिखेंगे। इतनी बात आपको समझ में आ रही है। अच्छा, इसके बाद अब यहाँ से मैं नेक्स्ट पॉइंट अब फास्फोरस को भी मैं कंपेयर कराऊंगा, तो पहले तो इसको हम पूरा फिनिश कर देते हैं, जहाँ पे आपको एस ऑर्बिटल भी दिख गया है सेकंड ऑर्बिट के अंदर और पी ऑर्बिटल भी दिख गया है। अब नेक्स्ट पॉइंट देखो, अब इसके बाद तो कहीं तो आपको ऐसा है नहीं कि नाइट्रोजन के अंदर आपको डी कहीं दिखे, तो डी दिखने के चांस तो है ही नहीं। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा फास्फोरस की तरफ, कंपेरिजन की बात कर रहे हैं, ध्यान देना। जब फास्फोरस को हम लोग स्टडी करेंगे तो फास्फोरस के अंदर जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू कितनी होती है बच्चों, थ्री। अरे थर्ड पीरियड का एलिमेंट होता है, थ्री होगी। अब इसमें जो एजीमुथल क्वांटम नंबर के अगर बारे में बात करूं तो बच्चों क्या होगा, जीरो होगा, वन होगा एंड टू होगा, ये वैल्यूज होंगी, आपको समझ में आना चाहिए।
अच्छा तो इसकी वजह से जैसे आपका ये टू आया भाई, जीरो तो रिप्रेजेंट एस को कर देगा, है ना, ये कॉमन सेंस है बेटा। वन करेगा आपके पी को रिप्रेजेंट और टू करेगा डी ऑर्बिटल को रिप्रेजेंट। इतनी बात आपको समझ में आ रही है। तो मतलब कहीं ना कहीं अब डी को रिप्रेजेंट कर रहा है तो यहाँ पे थ्री डी भी आपका इंट्रोड्यूस हो जाता है। अरे बात समझ में आ रही है, तो थ्री डी भी आपका इंट्रोड्यूस हो जाएगा। और जब three B three D introduce होगा तो फिर एस इलेक्ट्रॉन, एस के पास जो इलेक्ट्रॉन से बचा वो एक्साइटेशन कर जाएंगे। तो टोटल बच्चों आपको कितने फाइव इलेक्ट्रॉन्स आपको यहाँ पे दिखेंगे, कैसे अनपेयर्ड, जो हम लोगों ने पहले भी डिस्कस अभी किया है। फाइव इलेक्ट्रॉन्स कैसे देंगे बेटा, हम लोग अभी बात कर रहे हैं क्वांटम नंबर्स के बेस पे, ये भी आपको आइडिया दिमाग के अंदर बैठना चाहिए, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे आपको फाइव बैलेंस इलेक्ट्रॉन दिखेंगे, ठीक है। अब इसके साथ साथ आपको मैं अब ये भी बताऊंगा कि आपके नाइट्रोजन के पास डी ऑर्बिटल तो आपका है नहीं वहाँ पे, तो कोई एक्साइटेशन होगा नहीं, ठीक है। अच्छा, <clears throat> फिर इसमें जब एक्साइटेशन नहीं होगा तो नाइट्रोजन के पास बच्चों वो दो इलेक्ट्रॉन्स जो एस के पास प्रेजेंट होंगे वो बेटा कैसे काम करेंगे, लॉन पेयर्स के तरीके से। और यहाँ बच्चों एक्साइटेशन हो चुका है तो बेटा इलेक्ट्रॉन्स कैसे हो गए, अनपेयर्ड हो गए हैं। अभी कहानी यहाँ पे ये हुई एनर्जी को लेके, है ना। तो नाइट्रोजन के पास जो लॉन पेयर्स, जो lone pairs of electrons present होंगे, ठीक है, तो क्या वहाँ पे एक्साइटेशन हुआ था? नहीं हुआ था, तभी तो लॉन पेयर्स आपके डिफाइन हुए थे। लेकिन जब एनर्जी को लेके बात करता हूँ तो आपको ये समझना पड़ेगा <clears throat> कि नाइट्रोजन के अंदर जो आपके लोन पेयर्स हैं क्या उनकी एनर्जी हायर होगी? अगर हम इलेक्ट्रॉन्स को किसी भी तरीके से जंप भी नीचे जो आपकी इलेक्ट्रॉन्स जंप कर रहे हैं उसी कंपैरिजन में क्या उनकी एनर्जी हाई होगी? तो ऑब्वियसली बच्चों वहाँ पे वो जो नाइट्रोजन के पास जो लोन पेयर्स प्रेजेंट हैं, है ना, उनकी जो एनर्जी होगी ऑब्वियसली कैसी होगी बच्चों, हाई एनर्जी होगी, because जो लोन पेयर रिपल्सन फील कराएंगे तो एनर्जी आपकी हाई हाई होगी। लेकिन जो हम बात कर रहे हैं इनर ऑर्बिट्स को लेके, तो वहाँ पे एनर्जी आपको हाई नहीं दिखेगी, लेकिन बाकी जो फॉस्फोरस वगैरह यहाँ पे आपके एक्साइटेशन तो हो जाएगा, लेकिन जो अंदर के इलेक्ट्रॉन्स हैं वहाँ पे क्या होगा, रिपल्सन की वैल्यू आप रिपल्सन फोर्स कहीं ना कहीं अधिक हो जाएगा, ठीक है, जिसकी वजह से सिंगल बॉन्ड फॉर्म करेंगे, आपके जो मल्टीपल बॉन्ड की जो टेंडेंसी है वो फॉर्म करने की टेंडेंसी बिल्कुल भी आपके फॉर्म नहीं करेंगे, ठीक है। तो इसमें सिर्फ एनर्जी का ही कॉन्सेप्ट है, है, तो इसलिए मैंने आपको यहाँ पे थोड़ा सा इस कॉन्सेप्ट को लेके भी डिफाइन कर दिया। चाहे आप उस तरीके डायरेक्ट याद रखो, चाहे यहाँ पे आप प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू को याद लेके रखो, आपको तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो अब हो क्या रहा है कि नाइट्रोजन के पास लोन पेयर्स हैं तो हाई एनर्जी हो जाएगी, तो इस एनर्जी को इस एनर्जी को मिनिमाइज करने के लिए जो नाइट्रोजन भाई साहब हैं वो फॉर्म कर लेते हैं मल्टीपल बॉन्ड। तो मल्टीपल बॉन्ड फॉर्म करने से वहाँ पे जो एनर्जी की वैल्यू है वो बहुत, मतलब कौन सी एनर्जी, बॉन्ड एनर्जी है ना, या फिर हम बात स्टेबिलिटी करते हैं तो वो अब देखो कोई भी मॉलिक्यूल्स क्या आप सिंपल सा समझो, आप अगर वहाँ पे जितना रिपल्सन फील करा रहा है तो वो अपने आप को उतना स्टेबिलिटी भी तो शो करने की कोशिश करेगा। इसलिए जो नाइट्रोजन है वो आपके लोन पेयर्स की जो हाई एनर्जी है उसको <clears throat> उसको मतलब अगर आप ऐसे बोल सकते हो उसको फिनिश करने के लिए, उसको बैलेंस करने के लिए अपने मल्टीपल बॉन्ड की टेंडेंसी को दिखाएगा, जिसलिए वो क्या होगा, अपनी स्टेबिलिटी को रिप्रेजेंट करेगा। लेकिन फास्फोरस में लोन पेयर वाला केस है ही नहीं, तो फिर वो सिंगल बॉन्ड की टेंडेंसी में ही आपके स्टेबल हो जाते हैं। तो सिंगल बॉन्ड फॉर्म करते हैं और स्टेबल हो जाते हैं। तो ये पूरी कहानी हुई इसके ऊपर एटोमिसिटी को लेकर। बात करेंगे यहाँ पे OXIDATION STATE. जो हम OXIDATION STATE की तरफ बात कर रहे हैं तो किसी भी एलिमेंट का OXIDATION STATE बच्चों डिपेंड करता है उसके इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की डिफरेंस पे। ध्यान देना, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की डिफरेंस पे, ठीक है। जैसे अगर मैं एग्जांपल बताऊं, हमारे पास दो ऐसे एक मॉलिक्यूल है ए बी, जिसमें इस बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बच्चों ए से क्या हो रही है अधिक, सपोज ऐसे मान के चलते हैं। तो इस केस में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बच्चों टू बार्स बी एटम आपकी शिफ्ट होती हुई दिखेगी। इसका मतलब बेटा बी के पास चार्ज कैसा आएगा बच्चों, आपका डेल्टा माइनस, इसके पास डेल्टा पॉजिटिव। तो जब अगर ये बॉन्ड डिसोशिएट हो जाएँगे तो बेटा ये जो बी क्या कन्वर्ट हो जाएगा बी माइनस, मतलब इसका ऑक्सीडेशन नंबर यहाँ पे ए बी के अंदर माइनस वन हुआ और इसका ऑक्सीडेशन नंबर बच्चों प्लस वन हुआ। तो एक्चुअली जो हम OXIDATION STATE के बारे में बात करते हैं, ऑक्सीडेशन नंबर के बारे में बात करते हैं, ये सब कुछ बेटा डिपेंड करता है उसके इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू पे। अब हम बात करेंगे नाइट्रोजन फैमिली को लेके। तो नाइट्रोजन फैमिली का जो आपका जनरल कॉन्फ़िगरेशन था वो था आपका N H two N P three, ये आपको क्लियर है। इसके अंदर आपको अब मैं ये आपको समझाना चाहूँगा कि यहाँ पे आप ये जो नाइट्रोजन फैमिली है इसका जो एलिमेंट है वो स्टेबिलिटी गेन करना चाहेंगे। वो स्टेबिलिटी के चक्कर में, स्टेबिलिटी गेन करने के चक्कर में ये क्या करेंगे, इनके पास दो ही मौके हैं। एक तो मौका इनके पास ऐसा है कि इलेक्ट्रॉन्स के साथ शेयरिंग कर दें, क्योंकि आपको पता है कि इनके पास क्या है बच्चों, फाइव इलेक्ट्रॉन्स आपको दिख रहे हैं, आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो ये भाई एस के पास दो है, पी के पास तीन है, और फाइव और थ्री कितना, टू प्लस थ्री कितना, फाइव हो गया। तो प्लस थ्री करना चाहेगा, तीन इलेक्ट्रॉन्स लेना चाहेगा। तो जब तीन ले लेगा ना तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो गया स्टेबल। लेकिन ये एट कैसे होगा, या तो शेयरिंग कर ले वो, या फिर इसके पास जो दूसरा मौका होगा इस फैमिली के एलिमेंट्स के पास कि कहीं ना कहीं इस इलेक्ट्रॉन्स को क्या कर ले बच्चों, एक्सेप्ट कर ले। क्या कर ले, इलेक्ट्रॉन को गेन कर ले, गेनिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स या फिर शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। शेयरिंग करेगा तो भी एट हो सकता है, और अगर इसने गेन कर लिया तो भी इसका एट हो जाएगा, ऑक्टेट कंप्लीट। अच्छा, तो जिसी की वजह से हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं कि इसका जो ऑक्सीडेशन नंबर मैक्सिमम मिनिमम कैसे निकालते हैं, जो ग्रुप नंबर होता है वो बेटा मैक्सिमम रिप्रेजेंट करता है, मतलब that is the plus five, it is a maximum oxidation number. और इसका जो मिनिमम बेटा कैसे निकालते हैं, ग्रुप नंबर माइनस एट कर देते हैं। तो मतलब बच्चों यहाँ पे आपका फाइव, फाइव माइनस एट करेंगे तो आपका माइनस थ्री आ जाएगा। तो this is the minimum oxidation number for the nitrogen family. तो ये आपको रेंज यहाँ से दिखेगी। तो plus five, plus four, plus three, plus two, plus one, zero, minus one, minus two, minus three, ये सारे के सारे जो नंबर्स आ रहे हैं वो डेफिनेटली कहीं ना कहीं किसी न किसी फॉर्म में मिलेंगे। बट हम लोग बात करते हैं स्टेबल ऑक्सीडेशन नंबर की तरफ, जो मोस्ट स्टेबल रहते हैं कंपाउंड, ठीक है। तो ये तो आपको रेंज देखने को मिल गई। इसका मतलब क्या है कि माइनस थ्री कब पॉसिबल होगा? एनी आइडिया? माइनस थ्री कब आएगा भाई? नेगेटिव चार्ज कब आएगा? जब आपका नाइट्रोजन फैमिली के जो एलिमेंट्स हैं, जब वो तीन इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर लें। सेकंड आइडिया, ये वाला आइडिया, ठीक है, सेकंड गेन कर लें, तो जब तीन को गेन करेंगे तो इसके पास जो चार्ज आ जाएगा सपोज ए माइनस थ्री, तो ऑक्सीडेशन नंबर कितना बच्चों देखा? माइनस थ्री। समझ में आ रहा है? अच्छा, जब अब इसके साथ हम लोग बात करेंगे कि प्लस फाइव, तो प्लस फाइव का अब देखो ये माइनस थ्री के पीछे आप ऐसे भी समझ लो कि यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जिन एलिमेंट्स की अधिक होती है वो इलेक्ट्रॉन्स को गेन करने की टेंडेंसी होल्ड करते हैं। क्यों? क्योंकि उनका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन न्यूक्लियस का मैक्सिमम होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू हाई है, है ना, तो आपके इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट कर लेंगे, जिसकी वजह से इनका जो ऑक्सीडेशन नंबर है वो नेगेटिव में रिप्रेजेंट होगा। बाकी आप टॉप टू बॉटम ट्रेवल करते जाओगे तो मैट्रिक प्रॉपर्टी बढ़ती जाती है, तो नीचे के एलिमेंट जनरली नेगेटिव में रही रहना चाहेंगे क्योंकि उनकी प्रॉपर्टी कैसी है, मेटलिक बिहेवियर है। तो जरा ध्यान से देखते हैं, ये nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony and bismuth. बेटा नाइट्रोजन के बारे में बात करूं तो आपको कौन कौन से ऑक्सीडेशन नंबर यहाँ पे ये डिफाइन करेगा। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी काफी हाई रहती है इसकी, तो मतलब नेगेटिव में भी शो करेगा, तो minus three comma minus two comma minus one comma zero, sorry this is minus one, right, this is minus one, ठीक है, minus three minus two minus one comma zero comma plus one comma plus two comma plus three and plus four comma plus five. तो ये सारी के सारी ऑक्सीडेशन नंबर को ये शो करेगा। Now comes phosphorus. अगर मैं स्टेबल की बात करूं तो बच्चों कौन सा होगा आंसर? तो फिर आपका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई होने के चक्कर में माइनस थ्री को आपका डेफिनेटली शो करेगा, बट कौन कौन से कंपाउंड में करेगा वो हम लोग बात करेंगे, ठीक है। माइनस थ्री कौन कौन से कंपाउंड, जैसे जो नाइट्राइड रहते हैं ना, मैग्नीशियम का एस ब्लॉक के जो एलिमेंट होते हैं, हाई इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट जब अटैच होते हैं, लाइक मैग्नीशियम नाइट्राइड हो गया, कैल्शियम नाइट्राइड हो गया, तो जनरली वहाँ पे क्या करता है ये आपका nitrogen minus three oxidation number को रिप्रेजेंट करता है आसानी से, ठीक है। हम लोग एग्जाम्पल की बात करेंगे तो आपको माइनस थ्री और बाकी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। Now come phosphorus. Phosphorus बच्चों देखो तो माइनस थ्री भी शो करता है, माइनस टू हो गया इसका, जीरो हो गया, एंड बर प्लस वन शो नहीं करेगा ये, ठीक है, प्लस वन शो कभी नहीं करता है ये, आपका प्लस थ्री में जा, जा सकता है और प्लस फोर में और आपका प्लस फाइव में। एंड लाइक आर्सेनिक की बात करेंगे, minus three comma zero comma plus three comma plus five. And इस एंटीमनी की बात कर लेते हैं बच्चों, तो ये minus three comma zero comma plus three comma plus five. And bismuth की बात करेंगे तो ये minus three comma zero comma plus three. लेकिन बिस्मथ आपका पता है कि टॉप टू बॉटम ट्रेवल करने पे मेटालिक प्रॉपर्टी इंक्रीज होती है, तो बिस्मथ जनरली अपने इलेक्ट्रॉन्स को देना चाहेगा, रिलीज करना चाहेगा, तो इसलिए कहीं ना कहीं इसका जो ऑक्सीडेशन नंबर है वो पॉजिटिव में ही मूव करेगा। समझ में आ रहा है? अच्छा, ये तो इसके OXIDATION STATE के बारे में यहाँ तक इतना हो गया, ठीक है। और जो नाइट्रोजन है बच्चों वो जनरली माइनस थ्री को शो करेगा, जनरली मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन जब कंडीशन चेंज होगी, अगर सामने इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट आ जाएगा इससे अधिक, जैसे फ्लोरीन आ जाएगा, तो फिर उसको उसमें ये पॉजिटिव को रिपेंड करना पड़ेगा, उसके लिए फिर कोई चांस बचेगा नहीं। तो अब नेक्स्ट नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं नेगेटिव OXIDATION STATE के ऊपर, नेगेटिव ऑक्सीडेशन नंबर के ऊपर। ध्यान देना, नेगेटिव OXIDATION STATE तभी आपको मिलेगा जब कोई एलिमेंट इलेक्ट्रॉन्स को गेन करेगा। और गेन करने के लिए क्या है कि सामने वाला एलिमेंट इलेक्ट्रो पॉजिटिव होना चाहिए और जिससे अटैच हो रहा है वो इलेक्ट्रोनेगेटिव होना चाहिए। तो ग्रुप 15 के एलिमेंट्स की बात करते हैं तो यहाँ पे जो आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डेफिनेटली नाइट्रोजन की हाई मिलती है, तो हाई मिलने से बेटा ये क्या है, ये माइनस थ्री शो करेगा जब इलेक्ट्रॉन्स को ये गेन कर लेंगे, ठीक है। पहली चीज़ आपको समझ नेगेटिव के बारे में। अच्छा, इसके बाद जब माइनस थ्री आ रहा है मतलब चार्ज क्रिएट हो रहा है, तो चार्ज क्रिएट होने का मतलब कहीं ना कहीं आपके आयोनिक नेचर उस कंपाउंड का डिफाइन हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। अच्छा, इसके बाद अब जो एलिमेंट नाइट्रोजन है उसको स्मॉल साइज का एलिमेंट है, वो तीन इलेक्ट्रॉन्स को और ले ले रहा है, तो मतलब कहीं ना कहीं रिपल्सन अधिक हो जाएगा। जब रिपल्सन अधिक हो जाएगा इसका मतलब बच्चों यहाँ पे जो एनर्जी होगी वो बहुत हाई हो जाएगी। तो माइनस थ्री क्या है बच्चों, अनफेवरेबल है। कैसा है, अनफेवरेबल भी है। क्यों भाई, नाइट्रोजन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत हाई है नाइट्रोजन की, लेकिन साइज भी तो बहुत छोटा है ना। अब तीन इलेक्ट्रॉन्स को ले लेगा भाई, रखने के लिए घर नहीं है ना इसके पास, और ऐसे जो घर है भी वो भी वो छोटे छोटे कमरे हैं, तो यहाँ पे रिपल्सन बहुत अधिक हो जाएगा। तो मैं कहीं ना कहीं आपका जो माइनस थ्री OXIDATION STATE है वो बच्चों क्या है, अनफेवरेबल कंडीशन को रिप्रेजेंट करेगा। इतनी बात आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है। अच्छा, इसके बाद जैसे माइनस थ्री अगर आपको मिल भी रहा है तो एन के पास माइनस थ्री, इसको हम लोग बेटा बोलते हैं nitride. This is called N I T R I D S, nitrides. और ये नाइट्राइड्स बच्चों कब मिलते हैं, जब इलेक्ट्रोपॉजिटिव मेटल से अटैच। जैसे एग्जांपल देखो बच्चों, M G three N two magnesium nitride. जैसे बच्चों कैल्शियम की बात कर लो तो C A three N two, बेटा नाइट्रोजन बेटा कितना है, कोवेलेंसी बच्चों थ्री होगी ना, और कैल्शियम की टू होगी, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको यही मिलने वाला है ना, सी ए थ्री एन टू, तो कैल्शियम नाइट्राइड है ना। ये आपको यहाँ पे समझ में आना चाहिए। तो एस ब्लॉक के जो एलिमेंट्स हैं वो जनरली क्या करते हैं, वो माइनस थ्री ऑक्सीडेशन नंबर को शो करते हैं, that is ionic in nature, ठीक है। बाकी अदर आपके जो, अ, मेटल्स और आपको जो कंपाउंड्स मिलने वाले हैं, है ना, जहाँ पे नाइट्रोजन आपको माइनस थ्री दिखाएगा, तो वो बच्चों रहते हैं कोवालेंट कंपाउंड। लेकिन एस ब्लॉक वाले क्या रहते हैं बच्चों, आयोनिक इन नेचर, ये प्रॉपर्टी को डिफाइन करते हैं। क्लियर हो गया। अच्छा, अब हम चलेंगे कुछ और कंपाउंड्स को लेके।
ओके, इसके बाद नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की तरफ हम लोग बात करेंगे। कुछ अदर एग्जांपल्स हैं जो आपके, अ, कोवैलेंट OXIDATION STATE को रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, हम बात कर रहे हैं माइनस थ्री OXIDATION NUMBER को लेके, ध्यान देना। एस ब्लॉक वाले थे तो बच्चों आपके वहाँ पे आयनिक प्रॉपर्टी को होल्ड कर रहे थे। जैसे अगर एस ब्लॉक का ही एलिमेंट है, नॉट नाइट्रोजन, फास्फोरस के साथ अगर आ गया तो उसने पी थ्री फॉर्म कर लेगा। तो now this is called, this is called calcium phosphide, calcium phosphide. तो ये आपका कोवैलेंट, कोवैलेंट नेचर को रिप्रेजेंट करेगा। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो सोडियम लेके आ जाता हूँ, N A three A S, what is this, sodium arsenide. ठीक है, this is the sodium arsenide. ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये क्या है, कोवैलेंट नेचर को ये रिप्रेजेंट करेंगे। जैसे और एग्जांपल की बात करूँ तो जैसे आपका जिंक के साथ अगर मैं बात करूँ तो Z N three S B two, what is this, this is zinc antimonide, antimonide, yes, zinc antimonide. तो ये भी आपके कोवैलेंट नेचर को ही शो करेगा। बाकी और भी आपको मिल जाएँगे, जैसे M G three B two, this is magnesium bismuthide. ठीक है, ये भी आपके कोवैलेंट नेचर को ही शो करेगा, लेकिन आपको आयनिक जैसी प्रॉपर्टी दिखेगी, बट आपका ये क्या है, ये कोवैलेंट नेचर को ही शो करेगा। इसके बाद नेक्स्ट मैं बात करता हूँ, माइनस थ्री फिनिश हो गया है, यहाँ पे क्वेश्चंस बन सकते हैं, आप बिल्कुल कर पाओगे। बहुत ही छोटा सा डिफरेंस है, बहुत ही थिन डिफरेंस है, वो आपको पता चलना चाहिए माइनस थ्री में आयोनिक कहाँ पे, कोवैलेंट कहाँ पे। नेक्स्ट बच्चों माइनस टू OXIDATION NUMBER की तरह अगर बात करें तो यहाँ से कुछ स्पेशल आपके कंपाउंड्स हैं, उस पर भी हम उस पर ही डिस्कशन करेंगे। तो minus three oxidation, minus two OXIDATION NUMBER बच्चों नाइट्रोजन एंड फास्फोरस दोनों आपको देखने को मिलते हैं, जहाँ पे इसके स्पेशल कंपाउंड बच्चों आते हैं हाइड्राजीन, मतलब N H two, N H two इस तरह, N H two single N H two, ठीक है, एन टू एच फोर भी मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको माइनस टू मिलेगा इन केस ऑफ फास्फोरस अगर मैं बात कर लेता हूँ तो यहाँ से आपको मिल जाता है पी टू एच फोर, है ना। तो P two H four actually is unstable hydride, ठीक है, अनस्टेबल हाइड्राइड ऑफ फास्फोरस, ठीक है। तो ये दोनों आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे आपको माइनस टू OXIDATION NUMBER देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ मूव कर लेते हैं। चलो नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं माइनस वन OXIDATION NUMBER को लेके, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स हैं, इसलिए मैं आपको डिस्कस कर रहा हूँ उनके रिस्पेक्ट टू OXIDATION NUMBER के बेस पे, ठीक है। OXIDATION NUMBER आप निकाल सकते हो, उसमें कोई दिक्कत है नहीं, ठीक है। नेक्स्ट है माइनस वन OXIDATION NUMBER को बात करेंगे तो आपका जो नाइट्रोजन है सिर्फ एक ही कंपाउंड ऐसा है जिसमें माइनस वन शो करता है, जिसको हाइड्रोक्सिल अमाइन।
हाइड्रोक्सिल अमाइन, ठीक है। इसका केमिकल फॉर्मूला बच्चों क्या होगा, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होगा, N H two O H, this is hydroxyl amine. यहाँ पे आपके नाइट्रोजन का ऑक्सीडेशन नंबर बच्चों क्या होगा, माइनस वन होगा। समझ में आ रहा है? अच्छा, ये तो आपके नेगेटिव वाली सारे पॉइंट्स कंपाउंड्स फिनिश हो गए, इसमें से कुछ भी बाहर आपको देखने को नहीं मिलेगा NEET जेई के अंदर। नेक्स्ट बेटा हम लोग बात करेंगे पॉजिटिव OXIDATION STATE को लेके। तो पॉजिटिव OXIDATION STATE बच्चों कैसे डिफाइन होगी, जैसे हम लोगों ने बात करी थी कि जो नाइट्रोजन है या फिर जो बाकी के अदर एलिमेंट्स हैं, तो पहले हम बात करेंगे वो नाइट्रोजन को लेके। तो नाइट्रोजन का बेटा plus one and plus two, इसको लेके बात करेंगे। तो प्लस वन बच्चों आपको देखने को मिलता है एन टू ओ के अंदर, और प्लस टू के बारे में बात करें तो बच्चों नाइट्रो-, नाइट्रोजन ऑक्साइड यहाँ आपको देखने को मिलेगा। ये पॉजिटिव OXIDATION STATE को लेके हम लोग बात कर रहे हैं। ऐसा, ऐसा क्यों हो रहा है, नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज क्यों आ सकता है, कोई रीजन? हाँ बिल्कुल, अगर नाइट्रोजन के सामने कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, अगर इससे अधिक इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का एटम आ जाता है, जैसे फ्लोरीन आ जाए, ऑक्सीजन, फिर उसका नाइट्रोजन आता है, तो अगर आपका ऑक्सीजन आ जा रहा है तो डेफिनेटली ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बेटा क्या है, आपके नाइट्रोजन से हाई है, तो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बेटा will move towards oxygen, तो एन के पास क्या होगा, डेफिशिएंसी आएगा। सो that's why इसके पास plus positive charge, positive oxidation number देखने को मिलेंगी। इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ बच्चों लिखा मैंने N two N N O, ये कुछ पर्टिकुलर एग्जाम्पल्स हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे प्लस फोर OXIDATION NUMBER को लेके। तो प्लस फोर OXIDATION NUMBER भी आपको देखने को मिल जाएगी इनकेस ऑफ नाइट्रोजन, जैसे एन ओ टू बहुत पॉपुलर आपका है ये एन ओ टू। और नेक्स्ट अगर मैं इन केस ऑफ फॉस्फोरस अगर मैं बात करूं तो आपको देखने को मिलेगा H two P two O six, है ना। ये बेटा आपका एक एसिड है, एसिड का इसका नाम क्या है, it is hypophosphoric, ये एक एसिड कैटेगरी का है, हाइपोफॉस्फोरिक एसिड, ठीक है। इसमें प्रीफिक्स सफिक्स कैसे जोड़े गए हैं वो आपको आइडिया हो गया होगा, क्योंकि मैंने ये सब मैं आपको पहले भी पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। तो इसमें मैं यहाँ पे एक्सप्लेनेशन आपको नहीं दे रहा हूँ, ये कुछ मैं स्पेशल कंपाउंड्स हैं जहाँ से क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड आते हैं, तो उसके बारे में आइडिया आपको एक बार तो दिमाग में बैठना ही चाहिए। नेक्स्ट बात कर लेते हैं plus three and plus five oxidation number को लेके। तो प्लस थ्री और प्लस फाइव OXIDATION NUMBER ये भी आपके कुछ कॉमन आपके कंपाउंड के अंदर देखने को मिल जाते हैं। जैसे, अ, जो प्लस थ्री OXIDATION STATE है वो कुछ कोवलेंट कंपाउंड्स अगर मैं आपको बता पाऊँ तो कुछ कोवलेंट कंपाउंड जैसे आपका एन सी एल थ्री हो गया, ये कोवलेंट है, पी सी एल थ्री हो गया, S B C L three. ऐसा क्यों? क्योंकि बच्चों कहीं ना कहीं आपका जो nitrogen chlorine, phosphorus chlorine, antibody, antimony chlorine, इन सब की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आपस में कैसी है, लगभग आपकी काफ़ी क्लोज होती है। तो जिसकी वजह से यहाँ पे क्या होता है कि बेटा आयनिक करेक्टर आपका डेवलप नहीं हो पाता है। तो इसलिए बेटा इसलिए, इसलिए इनको हम बेटा क्या बोलते हैं, these are covalent in nature. तो ये सबके सब बच्चों क्या है, covalent plus three oxidation number को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है।
अच्छा, प्लस थ्री में कुछ आयोनिक भी होते हैं। अब आयोनिक वाली बात करेंगे तो आपके मेटलिक मेटल्स आपके आने चाहिए। तो मेटल्स में ज़रा ले लेते हैं, सपोज बिस्मत ले लिया मैंने, तो बिस्मत के साथ याद करो बच्चों बी आई एफ थ्री मैंने डिस्कस किया था पहले भी, और एस बी एफ थ्री हो गया। तो ये आपके जो कंपाउंड हैं वो आपके प्लस थ्री ही रिप्रेजेंट करेंगे, बट आयोनिक इन नेचर होंगे। कैसे होंगे? आयोनिक। ऊपर वाले कैसे हैं? कोवलेंट, नीचे वाले कैसे हैं आपके? आयोनिक इन नेचर है। क्लियर है? अच्छा, इसके बाद मैं बात करूंगा कि बच्चों प्लस फाइव जो OXIDATION STATE है, एक्चुअली में कोवलेंट आपकी कोवलेंट कंपाउंड्स की प्रॉपर्टी को डिफाइन करती है। अब एक क्वेश्चन यहाँ पे ये होगा, क्या आपका एक्चुअली में एम प्लस फाइव का फॉर्म, फॉर्म होना क्या आपका पॉसिबल है या आपका फीजिबल है? बिल्कुल नहीं, ऐसे नहीं। क्यों? क्योंकि जब आपका फाइव इलेक्ट्रॉन्स निकलना तभी प्लस फाइव चार्ज आएगा। तो अब ये सिंपल सा पॉइंट ये हो कि भाई फाइव इलेक्ट्रॉन्स को निकालने के लिए आपको बहुत अधिक एनर्जी चाहिए। I E one, ionization energy one, I E two, I three, I four, I five, तो पांच एनर्जी आपको समझ में आ रही है, मतलब बहुत ज़्यादा एनर्जी आपको सप्लाई करनी पड़ेगी। ये थर्मोडायनेमिकली कैसा होगा आपका, बिल्कुल भी आ, मतलब ये प्रोसेस जो होगा वो आपका स्टेबल नहीं होगा, थर्मोडायनेमिकली फीजिबिलिटी डिफाइन होगी नहीं। तो फाइव इलेक्ट्रॉन्स निकालने का मतलब है बेटा बहुत ही इंपॉसिबल जैसा वर्क, बहुत लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी आपको यहाँ पे इन्वॉल्व होगी, आपको सप्लाई करनी पड़ेगी। समझ में आ रहा है? इसलिए आपका ये M plus five generally define आपका नहीं हो पाता है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद जब हम कोवलेंट करेक्टर की बात करते हैं तो बच्चों देखो सबसे अधिक कोवलेंट करेक्टर बच्चों आपका देखो प्लस फाइव बेटा प्लस फाइव कौन कौन सा करेगा? नाइट्रोजन का सबसे अधिक, फिर फास्फोरस का, फिर आर्सेनिक का, फिर आपके एंटीमनी का, फिर बिस्मथ का। तो this is the sequence of covalent character. तो प्लस फाइव जो ऑक्सीडेशन नंबर है उसकी कोवलेंट करेक्टर को लेके आपको यहाँ पे ये पॉइंट ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की तरफ हम लोग चलते हैं और समझते हैं कि जब मैं टॉप टू बॉटम अगर आप ट्रेवल करोगे ग्रुप के अंदर, तो जो प्लस थ्री OXIDATION STATE की मैं बात करूं तो इसकी जो टेंडेंसी है वो बच्चों क्या करेगी, इंक्रीज करती है। ध्यान दो, प्लस थ्री की जो इंक्रीज क्यों कर रही है, क्योंकि आपको पता है टॉप टू बॉटम आने पे मेटलिक करेक्टर बढ़ता है, तो नीचे का जो एलिमेंट था बिस्मथ, वो मैंने अभी बताया थोड़ी देर पहले आपको, इसके पहले कि वो आपका प्लस थ्री बिल्कुल शो करना चाहेगा, इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज बिल्कुल करना चाहेगा, ठीक है, क्योंकि बेटा वो क्या है, मेटल्स है। तो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन नंबर बेटा टॉप टू बॉटम आने पे इसकी टेंडेंसी क्या होती है, फॉर्म होने टेंडेंसी बच्चों इंक्रीज होती है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद नेक्स्ट मैं बात करूं, ध्यान देना बच्चों, फास्फोरस टू बिस्मथ, ध्यान देना, फास्फोरस से अगर मैं बिस्मथ के बाकी नाइट्रोजन तो बच्चों प्लस फाइव शो करेगा नहीं, उसको आप छोड़ दो, भाई नाइट्रोजन इतना छोटा है ना कि वो पाँच इलेक्ट्रॉन्स को निकाल नहीं सकता, तो एन प्लस फाइव तो देखने को आपको मिल ही नहीं सकता, इसे आप कैंसिल कर दो। तो फॉस्फोरस से स्टार्ट इसलिए करते हैं। तो फॉस्फोरस से जब बिस्मथ की तरफ मूव करोगे तो जो प्लस फाइव OXIDATION STATE है या फिर कोई भी कंपाउंड जो plus five OXIDATION STATE hold करेगा, उसकी जो टेंडेंसी फॉर्म होने की टेंडेंसी है बच्चों वो कैसी होगी, डिक्रीज होगी, मतलब लेस स्टेबिलिटी आपकी डिफाइन हो जाएगी। क्लियर है? अच्छा, बिस्मथ में सिर्फ एक ही कंपाउंड ऐसा है जो प्लस फाइव को शो करता है, that is B I F five, mean this is ionic compound. यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है plus five oxidation number, because fluorine is most electronegative element in the periodic table. तो कहीं ना कहीं बिस्मथ के साथ ये पाँच इलेक्ट्रॉन्स को विड्रॉ कर लेगा और बेटा बनाएगा आपका प्लस फाइव OXIDATION नंबर इसके ऊपर। अच्छा, बाकी ये प्लस फाइव शो नहीं करता है, बाकी और कंपाउंड देखने को मिलेंगे इसको छोड़ के, बी आई एफ फाइव को छोड़ के, बाकी आपको यहाँ पे प्लस फाइव नहीं मिलता है। क्यों नहीं मिलता है? बिकॉज बिस्मथ शो करता है इनर्ट पेयर इफेक्ट। तो इनर्ट पेयर इफेक्ट की वजह से यहाँ पे आपका जो बिस्मथ है वो आपका बाकी कंपाउंड के साथ, बाकी एलिमेंट के साथ अदर देन फ्लोरीन, वो आपकी प्लस फाइव OXIDATION नंबर को शो नहीं करेगा। इनर्ट पेयर का मतलब ये होता है कि अंदर के जो इनर इलेक्ट्रॉन्स हैं वो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उनके साथ जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उसकी वैल्यू क्या हो रही है, वो मैक्सिमम हो रही है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट बात करते हैं, कुछ एलिमेंटल आपकी स्टेट में अगर रहेगा कोई भी, अ, कंपाउंड, जैसे हम बात करते हैं डाइनाइट्रोजन, तो इसका OXIDATION नंबर आपका जीरो रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं तो आपका पी फोर, इसका OXIDATION नंबर भी जीरो होगा। जैसे हम बात करते हैं आर्सेनिक में ए एस ओ फोर, इसका भी OXIDATION नंबर क्या रहेगा आपका, जनरली जीरो, मतलब जो एलिमेंटल स्टेट है, ठीक है, एलिमेंटल, जो एलिमेंटल स्टेट है इन सब के लिए OXIDATION नंबर कितना रहेगा बेटा, जीरो। क्लियर है। अच्छा, अब एक लास्ट में कंक्लूजन कर देता हूँ कि प्लस फाइव OXIDATION नंबर आपको तभी मिलेगा, है ना, हालाँकि ये हायर OXIDATION नंबर है आपका, ठीक है, it is a higher oxidation number. ये कब मिलेगा? ये तभी मिलेगा जब आपके हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट अटैच होंगे, लाइक फ्लोरीन, लाइक ऑक्सीजन। इन्हीं केस में देखने को मिलेगा, बट फ्लोरीन वाला केस इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आपकी फ्लोरीन की सबसे हाई रहती है, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई होने की वजह से यहाँ पे आपका जो OXIDATION नंबर है वो आपका प्लस फाइव बिल्कुल आपका शो कर देगा। ये आपका करेक्ट सीक्वेंस रहेगा। इसके बाद हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट पॉइंट, आ, कुछ, आ, valency and nature of bonding की तरफ। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट बच्चों पॉइंट हमारे सामने ये आएगा कि valency and nature of bonding. तो ये जो NITROGEN FAMILY है इसके अगर आप VALENCY की तरफ अगर आप देखना चाह रहे हो तो जो भी एलिमेंट्स प्रेजेंट है NITROGEN FAMILY के अंदर, एस इलेक्ट्रॉन्स की बात करते हैं तो एस इलेक्ट्रॉन्स में बच्चों दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और वो भी कैसे होते हैं, पेयर्ड होते हैं, ठीक है। इसके बाद जब मैं मूव करता हूँ पी इलेक्ट्रॉन्स की तरफ तो वहाँ बच्चों आपको थ्री इलेक्ट्रॉन्स आपको कैसे देखते हैं, अनपेयर्ड, अनपेयर्ड, ठीक है।
तो इसमें ऑब्वियसली कि तीन इलेक्ट्रॉन्स आपके अनपेयर्ड हैं तो ये वो पेयर होना चाहेंगे, stable configuration noble gas configuration को लेना चाहेंगे। इसमें हम एक्सेप्शन दे देते हैं नाइट्रोजन, एक्सेप्ट नाइट्रोजन, नाइट्रोजन को छोड़ के बाकी एलिमेंट के पास बच्चों क्या होते हैं, वेकेंट डी ऑर्बिटल्स होते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से बेटा एस ऑर्बिटल्स के इलेक्ट्रॉन्स हैं बच्चों को एक्साइटेशन कर जाते हैं, डी ऑर्बिटल्स की तरफ शिफ्ट हो जाते हैं, तो फाइव इलेक्ट्रॉन्स आपके अनपेयर्ड देखने को मिलते हैं। तो जो कोवैलेंसी की बात करें तो कोवैलेंसी फिर बच्चों कितनी हो जाती है अदर देन नाइट्रोजन, बाकी के लिए बेटा कोवैलेंसी की वैल्यू कितनी हो जाती है, that is the five, ठीक है, because presence of vacant d orbital. अब आते हैं मैक्सिमम कोवैलेंसी को लेके, तो नाइट्रोजन की बच्चों कोवैलेंसी फाइव तो हो नहीं सकती है, है ना, क्योंकि इसके पास वेकेंट डी ऑर्बिटल है नहीं, सेकंड पीरियड का एलिमेंट है। बट कुछ कंपाउंड ऐसे हैं नाइट्रोजन के जो फोर कोवैलेंसी को शो करते हैं, लेकिन विद the coordination bond. कैसे? जैसे अमोनिया को आप वाटर मॉलिक्यूल्स में लेके आओ, ध्यान समझना, ये बहुत ही बेसिक सी रिएक्शन होती है। इसके पास देखो बच्चों ध्यान से, अमोनिया के साथ अगर आप वाटर मॉलिक्यूल्स लेके आओगे तो यहाँ से बच्चों क्या मिलेगा, एच प्लस आयन मिलेगा। इसके पास लोन पेयर्स है, तो लोन पेयर्स बच्चों मूव करेगा एच प्लस की तरफ। अब भाई अमोनिया बच्चों कैसे बिहेव करेगा, तो ये बच्चों बिहेव करेगा लिविस बेस की तरीके से। और एच प्लस बच्चों क्या है, ये डेफिशिएंट स्पीसीज है, है ना, तो लोन पेयर्स इधर से बेटा लोन पेयर का सिंगल इलेक्ट्रॉन सिंगल इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ मूव कर जाएगा, तो फिर यहाँ से बच्चों आपको ये मिल जाएगा इस तरीके से एन एच थ्री, और एक जो हाइड्रोजन आया है उसके साथ अगर आप बात करना चाह रहे हो तो यहाँ से ये इस तरीके से देखने को आपको मिलेगा। एच प्लस बच्चों यहाँ से अटैच हो जाएगा ना इस तरीके से, तो यहाँ से आपको एक्चुअली मिलेगा एन, जिसको हम टोटल अगर मैं चार्ज की बात करूँ तो पॉजिटिव बेटा आएगा किसको, नाइट्रोजन के ऊपर। ये पॉजिटिव किसके ऊपर आया, टुवर्ड्स नाइट्रोजन। क्यों? नाइट्रोजन ने अपने एक लोन पेयर के सिंगल इलेक्ट्रॉन्स को मूव कराया है टुवर्ड्स हाइड्रोजन, और जो बेटा हाइड्रोजन था उसके पास पॉजिटिव फिनिश हो जाएगा और इस एन के पास पॉजिटिव आ जाएगा। जहां से इलेक्ट्रॉन्स मूव किया उसके पास प्लस आएगा ना, तो ये आपको रिजल्टेंट मिल जाता है N H four plus ammonium ion. इसकी कोवैलेंसी कितनी है, आंसर is four. समझ में आ रहा है? इससे अगर आप और बात कर सकते हो तो आर फोर एन प्लस, यहाँ भी कोवैलेंसी कितनी मिलेगी आपको, फोर मिलेगी, ठीक है। लेकिन इसके बाद आपने कभी ऐसा नहीं सुना होगा कि यहाँ पे जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ एन एफ फाइव, ये फॉर्म हो सकता है क्या? बिल्कुल नहीं। नेक्स्ट बात करो एन सी एल फाइव, बिल्कुल भी नहीं। एन एफ थ्री आपको देखने को मिल सकता है, एन सी एल थ्री भी देख सकता है आपको देखने को, लेकिन इसके पास वेकेंट डी ऑर्बिटल नहीं है। तो फिर आपका यहाँ पे आ, इस तरीके से फाइव आपकी जो कोवैलेंसी है वो डिफाइन नहीं हो सकती है, फोर आपकी डिफाइन होती है नाइट्रोजन की, वो मैंने आपको यहाँ पे बता दी है। इसके बाद बाकी मैं जहाँ पे एलिमेंट्स आपके डी ऑर्बिटल्स आपके प्रेजेंट रहते हैं उनके साथ किस तरीके से होता है उसको भी आपको मैं डिस्कस करता हूँ। जैसे जहाँ पे आपके एम्प्टी डी ऑर्बिटल्स होंगे तो वहाँ पे आपको फाइव भी कोवैलेंसी देखने को मिलती है और कुछ कंपाउंड में सिक्स भी देखने को मिलती है। जैसे एग्जांपल देखना, जैसे फॉस्फोरस पे आ जाओ तो phosphorus P C L five form कर लेता है, बिल्कुल सही। आर्सेनिक की बात करो ए एस एफ फाइव भी देखने को मिल जाता है, फाइव कोवैलेंसी, फाइव कोवैलेंसी। एंटीमनी की तरफ चलोगे तो वहाँ तो आपको एस बी एफ सिक्स भी बन जाता है, इसके पास यहाँ माइनस वन चार्ज, तो यहाँ सिक्स कोवैलेंसी देखने को मिल रही है, भाई वेकेंट डी ऑर्बिटल्स हैं। जैसे फॉस्फोरस पर तो P C L six minus भी आपका फॉर्म हो जाता है, है ना, तो इसकी भी कोवैलेंसी कितनी है, सिक्स है, समझ में आ रहा है। अच्छा, तो ये जो सब कुछ पॉसिबल हो रहा है वो because of vacant d orbital P F six minus ये भी देखने को मिल जाता है, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स हैं जो मैंने आपको यहाँ पे करा दिए हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, एंटीमनी और बिस्मथ की तरफ। एंटीमनी और बिस्मथ मेल्टिंग प्रॉपर्टी को होल्ड करते हैं, तो बच्चों ये डिफाइन करेंगे आपकी पॉजिटिव कोवैलेंसी को, मतलब ये, मतलब ये सिंपल से है कि इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट करने की टेंडेंसी को होल्ड करेंगे, डोनेशन को, ठीक है। तीन इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट कर देंगे, यहाँ पे इस तरीके से आपके पॉजिटिव में डिफाइन होंगे। जैसे कुछ एग्जांपल देख लो, एस बी एफ थ्री, बिल्कुल मैंने बताया था B I F three electronegative element attach हैं इससे, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो डेफिनेटली आपके जो बनेंगे वो आयोनिक सॉलिड्स ही होंगे, आयोनिक सॉलिड्स आपको देखने को मिलेंगे because of its lattice energy is very high, lattice energy दोनों की हाई, तो आपके आयोनिक के अंदर देखने को मिलेंगे। क्लियर है। अच्छा, इसके बाद जब हम बात करते हैं कि एस बी प्लस थ्री और बी आई प्लस थ्री क्या एक्वस मीडियम में स्टेबल होंगे, तो फिर आंसर आपको मैं लिख दूं कि अगर यहाँ पे अगर आप ऐसे समझ रहे हो कि अगर एक्वस मीडियम की तरफ अगर बात करूँ तो S B plus three comma B I plus three, क्या ये एक्वस मीडियम के अंदर, एक्वस सॉल्यूशन या मीडियम के अंदर क्या ये स्टेबल होते हैं, तो फिर ये स्टेबल नहीं होंगे, ठीक है। अच्छा, फिर इसमें हम जब हम बात करते हैं कि अगर आपको इसकी स्टेबिलिटी डिफाइन करनी है तो स्ट्रॉन्ग एसिड का सॉल्यूशन लेके आ जाओ, तो फिर यहाँ पे आपके स्टेबिलिटी को डिफाइन करते हैं। अगर आपका डाइल्यूट वाला होगा तो ये आपका बहुत तेज़ी से हाइड्रोलाइसिस बहुत तेज़ी से फास्ट हो जाता है, जिसकी वजह से फिर वहाँ पे स्टेबिलिटी को डिफाइन नहीं करते हैं। जैसे एग्जांपल देखना ध्यान से, जैसे बच्चों मैं लेके आऊँ M plus three in the presence of water, तो यहाँ से आपको मिलेगा एम ओ प्लस बाहर जाएगा और ये मिल जाएगा आपको टू एच प्लस, ठीक। आ, जैसे एग्जांपल ले लो बी आई प्लस थ्री, अगर इसका रिवर्स करेंगे तो यहाँ से एच प्लस आयन लेके आ जाओ आप, है ना, तो यहाँ से आपको ये मिल जाएगा। नेक्स्ट जैसे B I plus three when addition with water molecules, ठीक है, इसको लेके बता रहे हैं, तो यहाँ से आपको मिलेगा B I O total positive charge, it is bismuthide ion, bismuthyl ion, और प्लस आपको मिलेगा टू एच प्लस आयन, ठीक है, इसका नाम आपका रहेगा बिस्मुथाइल आयन, ये इस तरीके से आपके आयोनाइज हो जाते हैं। नेक्स्ट बच्चों हम बात करेंगे इसमें multiple bonding को लेके। तो multiple bonding की बात करते हैं तो इसमें देखेंगे कॉन्सेप्ट किस तरीके से होगा। तो multiple bonding तभी बच्चों पॉसिबल होती है, हमेशा ध्यान रखना है इसको, कि जब आपका स्मॉल साइज, एलिमेंट का साइज कैसा होना चाहिए, स्मॉल साइज, तो वो जनरली multiple bond बना के अपनी स्टेबिलिटी को शो कर लेते हैं, ठीक है। भाई रिपल्सन को मिनिमाइज कर, करने के लिए क्या करते हैं, multiple bonding को शो करते हैं। या फिर पहला आपको पॉइंट स्मॉल साइज, दूसरा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू जिनकी हाई होती है वो भी multiple बॉन्ड, अ, फॉर्म करने की टेंडेंसी को डिफाइन करते हैं। जहाँ पे मैं आपको बता पाऊँ तो आपका पी पाई पी पाई बॉन्ड आपको जनरली देखने को मिलेगा, ठीक है। अब इसमें होता क्या है कि वो एटम अपने एटम से अटैच हो जाएं या फिर आपके, अ, अ, कार्बन या फिर ऑक्सीजन एटम से अटैच हो जाएं। जैसे एग्जांपल देखो, वह nitrogen is attached with nitrogen, second carbon attached with nitro, uh, nitrogen. जैसे बात करते हैं नाइट्रोजन अटैच्ड विद, uh, लाइक, uh, यहाँ पे आपको, uh, डबल बॉन्ड मिलेगा, नाउ इट इज ऑक्सीजन, ठीक है ना। तो ये multiple बॉन्ड आपको मिल रहे हैं, ये आपकी स्मॉल साइज के हैं, अपने एटम से या फिर कार्बन या फिर ऑक्सीजन से अटैच हो जाएंगे। नेक्स्ट, जब यहाँ पे आपका साइज बड़ा हो जाएगा तो साइज बड़ा होने से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आपकी लेस होगी, तो उस केस में जो बाकी के मेंबर्स हैं वो P pi P pi multiple bonding form की फॉर्मेशन टेंडेंसी क्या करते हैं, वो डिफाइन नहीं कर पाते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद <clears throat> नाइट्रोजन आपका P pi P pi bond ही फॉर्म करता है, बाकी के element P pi D pi bond भी फॉर्म कर लेते हैं। क्यों? उनके पास डी ऑर्बिटल्स दिखने लगते हैं, डी ऑर्बिटल्स आपकी प्रेजेंस होने की वजह से, तो बाकी के एलिमेंट क्या करते हैं बच्चों, P pi D pi bond form कर लेते हैं, और जो नाइट्रोजन है वो आपका P pi P pi bond ही फॉर्म करता है, क्योंकि यहाँ पे डी होता नहीं है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। इस यहाँ बच्चों आपकी टोटल फिजिकल प्रॉपर्टी फिनिश होती है, इसमें से कोई भी को-, आपका कॉन्सेप्ट, अ, में डाउट नहीं रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट बच्चों हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर केमिकल प्रॉपर्टीज़। तो इस लेक्चर को हम लोग यहीं फिनिश करते हैं। Thank you, thanks for watching.